अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग सेफ सिटी में एक दफ़ा आपको फिर खुशामदीद कहते हैं और हमेशा की तरह हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट सेगमेंट आ चुका है जिसका नाम है दिलचस्प अजीब। तो मैं पहली दिलचस्प और अजीब किस्म की खबर लेकर आया हूँ ताहिरा, वो मैं अपने नाज़रीन हाज़रीन से शेयर करता चलूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ कि आपने कभी बर्फ़ में हाथ डाला?
हाँ, बर्फ़ में हाथ डाला है। मुझे बड़ा शौक है इस किस्म के एडवेंचर करने का।
कितनी देर तक?
आ, मैंने अम, कुछ मिनट्स तक हाँ कुछ मिनट्स तक तो मैंने हाँ हाँ डाला है कुछ मिनट तक।
कुछ मिनट्स तक हाथ डाला है?
मैं ख्याल मोर देन टेन टेन मिनट तक तो मैं गई हूँ।
लेकिन लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि मैं एक ऐसे शख्स का भी जिक्र करने जा रहा हूँ जिसने घंटों बर्फ़ में रहकर एक आलमी रिकॉर्ड बना लिया है।
अब फिर होगा ज़रूर डेफिनेटली अगर उन्होंने कोई आलमी रिकॉर्ड बनाया है फिर तो उनको घंटों रहना पड़ेगा क्योंकि मुझे जैसा आम शख्स भी कुछ मिनट अगर रह सकता है तो फिर घंटों तो वही रह सकता है जिसको रिकॉर्ड बनाना है।
हाँ जी, एक आलमी शख्स पोलैंड के शख्स हैं, पोलैंड इनका नाम, पोलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स हैं, इनका नाम है लुकैस ज़पूनर।
अच्छा।
लुकैस ज़पूनर ने आलमी रिकॉर्ड बनाया है, चार घंटे बर्फ़ में रहकर उन्होंने आलमी रिकॉर्ड, नो पूरी बॉडी, सिर्फ सर और इनकी शक्ल यानी गर्दन, गर्दन तक ये बाहर थे उस पूल से, लेकिन बाकी सारी बॉडी इनकी उस बर्फ़ वाले पानी के अंदर थी।
हाथ डाला था या फुल? अच्छा पूरी बॉडी। अच्छा ये पोलैंड के शहरी थे जिन्होंने ये
और ये पोलैंड के शहरी थे और इन्होंने ये आलमी रिकॉर्ड बनाया है। चार घंटे इन्होंने बर्फ़ वाले पानी के अंदर स्टे किया है।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
इससे पहले जिसके पास रिकॉर्ड था उसका आलमी रिकॉर्ड था तीन घंटे दस मिनट का, तो इन्होंने इन्होंने तोड़ा और पचास मिनट मज़ीद उस बर्फ़ वाले पानी में रहकर इन्होंने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
और इन्होंने फोर आवर्स का।
और इसके साथ साथ मैं और इसके
ज़बरदस्त ये बहुत अच्छी ऐसी चीज़ है और रिकॉर्ड बनाना देखें हम हमेशा ये कहते हैं कि अगर आपका रिकॉर्ड बनाने का जी चाह रहा है तो आप इस तरह का कोई भी एडवेंचर सोच सकते हैं लेकिन केयरफुल होके। तो फिर ये आप मुझे बताएं कोई मेडिकल की टीम भी इनके साथ थी जिन उनको ऑब्जर्व करे थे?
जी बिल्कुल, मैं उसी बात मैं उसी बात पे आने लगा था कि बिल्कुल एक मेडिकल की टीम इन, उस वक्त जब रिकॉर्ड बना रहे थे इनके साथ मौजूद थी, जो कि हर एक मिनट के हिसाब से इनकी बॉडी में क्या चेंजेस आ रही हैं वो ये देख रहे थे, उसको ऑब्जर्व कर रहे थे कि कहीं ना कहीं अगर कोई प्रॉब्लम हो तो हम इनको फौरी तौर पर बाहर निकाल लें।
उसको ऑब्जर्व कर रहे थे। अच्छा।
लेकिन उन्होंने कहा कि शुरू शुरू में मुझे तंगी हुई जब मेरे इनिशियल टाइम था, लेकिन मेरे पैसेज ऑफ टाइम मुझे फिर इस चीज़ का एहसास ही नहीं हुआ। और इस ये ऐसे रिकॉर्ड्स बनाने के लिए ना आपको हज़ारों सैकड़ों दफ़ा प्रैक्टिस करनी पड़ती है, आपको उस चीज़ के लिए यूज टू होना पड़ता है, आपको उस अपनी बॉडी को उस चीज़ के लिए एडजस्ट करना पड़ता है, तभी ये रिकॉर्ड बनते हैं। तो मुझे बताइए ताहिरा, हमारे पास नेक्स्ट दिलचस्प अजीब क्या खबर है?
अगली खबर में बस बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। आपको पता है डिफरेंट डिफरेंट किस्म की फोर्सेस होती हैं और जो अपने मुल्क और कौम के लिए काम कर रही होती हैं, कोशिशें होती हैं।
हम्म
तो सिंगापुर में एक बड़ी ही लेटेस्ट Technology को इस्तेमाल करते हुए एक डिफरेंट सी फोर्स बनाई गई है जो कि है जी कॉकरोचेस की फोर्स।
बिल्कुल। हैं?
हाँ कॉकरोचेस इसे लाल बेग कहते हैं हम आम आम ज़बान में।
ना करो।
तो हाँ रिमोट कंट्रोल कॉकरोचेस की फ़ौज तैयार कर ली गई है और इसका जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया वो सहरा में डेजर्ट में किया उसको।
अब ये फोर्सेस भी आ गई हैं। अच्छा। डेजर्ट में किया।
हाँ उसकी मश्क की गई एक्सपेरिमेंट किया गया और वो कामयाबी भी उनको मिली। सिंगापुर की ये फोर्स है और रिमोट कंट्रोल ये छोटे छोटे कॉकरोचेज़ हैं जिनको और पर्पस क्या है इनके बनाने का? पर्पस ये है डेफिनेटली इसका पर्पस कोई ना कोई पर्पस तो होगा ज़ाहिर है उन्होंने इतनी एफर्ट की इतनी अपनी इनपुट दी इसमें इतने रिसोर्सेज को अपना लगाया।
हाँ वही मैं भी जानना चाहूँगा। हम्म।
इसका पर्पस ये है कि कहीं ना कहीं कोई नागहानी सूरत हाल कुछ ज़लज़ला या कोई भी इस किस्म का इंसिडेंट हो जाता है कोई बिल्डिंग गिर जाती है तो बिल्डिंग के अंदर जो लोग मौजूद हैं एक तो उनको चेक किया जाए उनको कोई मदद चाहिए तो वो भी जो ये कॉकरोचेस हैं इनके इनकी इनको बैक पैक पहनाए जाएंगे।
और मेरा ख्याल से इनके ऊपर कोई कैमरे वगैरह भी नस्ब किए जाएंगे क्योंकि वो छोटी सी छोटी सी जगह पे भी एडजस्ट हो सकें और देख सकें अंदर के व्यूज़ देख सकें।
हाँ। हाँ बिल्कुल वो तो होंगे और रिमोटली पीछे पीछे जो इसके हाँ इसके पीछे जो कैमरा है ये सिस्टम है यानी जो कंप्यूटर है जिसके थ्रू इनको कमांड दी जाएगी कि आपने किस सिमत में जाना है।
हम्म। हम्म।
ज़ाहिर है जब ये जा रहे होंगे इनके कैमरे के थ्रू जो हमारा कंट्रोल रूम होगा वहाँ पे सिंगापुर में वो देखा जा रहा होगा फिर उनको डायरेक्शन दी जाएगी कि आप राइट जाएँ या लेफ्ट जाएँ और इनके इनके पास जो बैक पैक होगा उसमें छोटी छोटी चीज़ें भी प्रोवाइड की जाएंगी ताकि देखा जा सके फौरी तौर पर कि किस जगह पर मलबे में कहाँ कोई शख्स मौजूद है उसे किस चीज़ की ज़रूरत है उसको वो ज़रूरत भी प्रोवाइड की जाए और उसको वहाँ से बाहर भी निकाला जाए।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो ये एक नैनो साइंटिस्ट हैं जिन ये बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म की Technology है और ये फर्स्ट टाइम दुनिया में ऐसा कुछ देखा जा रहा है कि कॉकरोचेस की फौज को तैयार किया जा रहा है।
बिल्कुल मैं खुद हैरान हूँ।
और हाँ क्योंकि मैं मैं सोचती हूँ कि Technology अब इतनी ज़्यादा बढ़ हाँ वास्ट हो गई है बढ़ गई है फैल गई है कि अब इस तरह की चीज़ें आप देखने आप सोचते हो कि आप कहते हो कि यार ये मतलब मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये चीज़ हो नहीं सकती।
वास्ट हो गई है। वहमो गुमान में भी ना हो इंसान के।
हाँ लेकिन everything is possible in these days with these technologies.
Everything is possible.
अब रोबोट्स का ज़माना है कॉकरोचेस का ज़माना है तो इसी तरह से अब ये कॉकरोचेस की फ़ौज भी तैयार कर ली गई है। आप कहीं इसको देखें तो कोई घबराना जाइएगा ये एक रिमोट कंट्रोल कॉकरोचेस लाल बेग होंगे और इस तरह की दिलचस्प खबरें हम आपके लिए ढूंढ के लाते रहेंगे। आप हमें कमेंट करके बताएं कि आप क्या जानना चाहते हैं किस टॉपिक पे चाहते हैं हम बात करें आपके लिए। डेफिनेटली जी आप ही के लिए हम मौजूद हैं। आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारा Facebook का अकाउंट है Punjab Safe Cities और हमारा Twitter का अकाउंट है P S C S safe cities.
PSCA safe safe cities.
और अब हमें इजाज़त दीजिए मुझे और ज़ुबैर को अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।
अल्लाह हाफिज़।